नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अपने नए प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा कर दी है। bhupendra singh chaudhary को उत्तर प्रदेश में भाजपा का नया प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। bhupendra singh chaudhary को भाजपा का नया प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने को भाजपा की एक बड़ी रणनीति के तौर पर देखा जा रहा है। दरअसल bhupendra singh chaudhary जो वो जाट बिरादरी से आते हैं और पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आने वाले एक कद्दावर नेता माने जाते हैं। ऐसे में उनका उत्तर प्रदेश का नया प्रदेश अध्यक्ष बनना कई मायनों में अहम है। विशेषकर जिस जातीय और क्षेत्रीय समीकरण को साधने के लिए उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी लगी हुई है, वह एक तरीके से उत्तर प्रदेश में जो देश में आने वाला 2024 का लोकसभा चुनाव है, उस दौरान उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की जोरदार वापसी, यानी कि भारतीय जनता पार्टी जो 80 सदस्यीय लोकसभा के सदस्य निर्वाचित होते हैं उत्तर प्रदेश में, वहां ज्यादा से ज्यादा सीटों पर जो उनकी जीतने की रणनीति है उसमें कैसे जातीय और क्षेत्रीय समीकरण को साधा जाए, इसके तहत भी bhupendra singh chaudhary को नया प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के बाद के समीकरणों को देखा जा रहा है। दरअसल जो bhupendra singh chaudhary है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आते हैं। उनके नाम का आधिकारिक ऐलान आज गुरुवार को हुआ। वो मौजूदा समय में जो उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है, उस सरकार में पंचायती राज मंत्री हैं। वे उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य भी हैं और साथ ही साथ उन्हें आज बड़ी जिम्मेदारी देते हुए अब नया उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का जो प्रदेश अध्यक्ष का जिम्मा है वह भी सौंपा गया है। bhupendra singh chaudhary का जन्म मुरादाबाद जिले के सिकंदरपुर में सन 1966 में हुआ। वे शुरुआती दिनों से ही गांव में भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ जो संघ की शाखाएं हैं उनसे जुड़े हुए रहे और उसके बाद उन्होंने उस उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय जनता पार्टी की बाजाबता सदस्यता ले ली। इसके पहले भी जो bhupendra singh chaudhary हैं वे विश्व हिंदू परिषद से जुड़े हुए नेता माने जाते थे और उन्नीस सौ इक्यानवे में जब उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली तो उसके बाद केवल दो साल के बाद ही उन्नीस सौ तिरानवे में उन्हें जिला कार्यकारिणी का सदस्य बनाया गया। साथ ही साथ दो हज़ार छह में जब भारतीय जनता पार्टी ने मुरादाबाद के इलाके में अपनी विस्तार करने की योजना बनाई तो उस दौरान bhupendra singh chaudhary को माना गया कि उनके कारण ही उत्तर प्रदेश का जो मुरादाबाद का इलाका रहा और साथ ही साथ जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश का शेष इलाका रहा, उन क्षेत्रों में जाट बिरादरी में अपनी पहुंच बनाने में bhupendra singh chaudhary के नाम का भारतीय जनता पार्टी ने बड़े स्तर पर सहारा लिया। 2016 में bhupendra singh chaudhary को भारतीय जनता पार्टी ने एमएलसी नामित किया और 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने फिर से जब उत्तर प्रदेश में अपनी सरकार बनाई तो योगी आदित्यनाथ सरकार में उन्हें पंचायती राज मंत्री बनाया गया और वह मंत्रालय अब भी उनके पास है। तो ऐसे में जो bhupendra singh chaudhary हैं उन्हें पश्चिमी उत्तर प्रदेश के करीब जो सात जाट बहुल लोकसभा की सीटें हैं उनके ऊपर अच्छा खासा उनका प्रभुत्व कहा तो माना जाता है। इसी के साथ जो पिछड़ा वोट बैंक है उसको भी साधने में जो bhupendra singh chaudhary हैं उनकी अहम भूमिका मानी जाती है, क्योंकि कई ऐसे मौके आए हैं जब उन्होंने जाट बिरादरी और जो पूरा का पूरा जो पिछड़ा बिरादरी है उसे दोनों को लेकर के आगे बढ़ने में कई ऐसे वक्तव्य दिए, कई ऐसे नेताओं को सामने लिए और कई ऐसे क्षेत्रों में अपना काम किया जिसके लेकर के भारतीय जनता पार्टी की पकड़ इन जातीय बिरादरियों में और जो पूरा का पूरा क्षेत्रीय संतुलन है उन जगहों पर भी भारतीय जनता पार्टी को स्थापित करने में इन्होंने अहम भूमिका निभाई। तो ऐसे में जो आगामी लोकसभा का चुनाव है 2024, एक तरीके से देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी उस लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों में अभी से जुट गई है और देश के सबसे बड़े प्रांत यानी कि उत्तर प्रदेश में जो 80 लोकसभा की सीटें हैं और वहां मौजूदा समय में भाजपा सबसे ज्यादा सीटों पर जीत हासिल कर चुकी है, वहां एक बार फिर से 2024 में भाजपा का परचम लहराने के लिए, कमल खिलाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने इस बार bhupendra singh chaudhary का सहारा लिया है। विशेष बात यह भी है कि जहां उत्तर प्रदेश का जो पूर्वी उत्तर प्रदेश का इलाका है जिसमें कि इलाहाबाद आता है, बनारस आता है और विशेष जो गाजीपुर के इलाके हैं, इन इलाकों में अगर देखा जाए तो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनारस से चुनाव जीतते हैं। तो ऐसे में और कई कई जो अन्य भी भाजपा के नेता हैं जैसे योगी आदित्यनाथ हैं वो गोरखपुर से आते हैं। तो जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है तो पूर्वांचल के इलाकों में भाजपा की पकड़ इन नेताओं के कारण काफी मजबूत मानी जाती है। लेकिन इसी के मुकाबले अगर जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात करें तो मेरठ का क्षेत्र हो, गाजियाबाद का क्षेत्र हो, मुरादाबाद का क्षेत्र हो, अलीगढ़ हो या शेष और भी सहारनपुर है, तो इन तमाम क्षेत्रों में भाजपा की जो कमजोर हुई पकड़ है, यानी कि इस प्रकार के कोई नेता नहीं है। तो वैसे में bhupendra singh chaudhary के नाम के सहारे जाट बिरादरी में और दूसरी चीज जो किसान आंदोलन हुआ था यानी कृषि जो बिल आया था केंद्र सरकार की ओर से, उसके खिलाफ जो जाट आंदोलन, जो किसानों ने आंदोलन किया था, उसमें भी जाटों ने बढ़ चढ़कर भूमिका निभाई थी। तो इसे भी लेकर के जो जाटों का गुस्सा माना गया कि भाजपा के प्रति है, उन सबको एक तरीके से भाजपा ने अपनी रणनीति की तहत रणनीति के तहत bhupendra singh chaudhary को इस बार भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष बना करके तमाम जो गिले शिकवे से जाट बिरादरी से और पश्चिमी उत्तर प्रदेश से उन सबको पाटने की कोशिश में के रूप में देखा जा रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी का जो bhupendra singh chaudhary को नया अध्यक्ष बनाने का निर्णय है, यह आने वाले समय में कितना लाभकारी साबित होता है उत्तर प्रदेश में, इसके लिए आप हमारे साथ बने रहिए news4Nation पे।